अब आपको कुछ खास जानकारी देने वाली हूँ। कई बार पति पत्नी में अनबन हो जाती है या फिर पति अपनी पत्नी से दूर होने लगते हैं। ऐसे में कौन से उपाय करने चाहिए जानते हैं। पति पत्नी के झगड़े दूर करने के लिए आपको क्या उपाय करने हैं? अगर पत्नी और पति आपस में मतभेद रखते हैं तो हर मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करें। इससे घर में प्रेम की भावना पैदा होती है। पति पत्नी में अनबन दूर करने के लिए आप क्या उपाय करें? अक्सर पति पत्नी के बीच छोटी छोटी बातों को लेकर अगर लड़ाई झगड़ा पैदा हो जाता है तो ऐसे में पति पत्नी हर सिंगार की टहनी का छोटा सा टुकड़ा चांदी के कवच में भरकर गले या बाजू में किसी भी शुभ दिन धारण कर लें, उनके बीच में कलह आपसी प्यार में बदल जाती है। पति को किसी दूसरी फीमेल से दूर करने के लिए क्या उपाय है? रोज सुबह नहाने के बाद घर में पूजा स्थल में श्वेतार गणपति की पूजा करके मोतीचूर के लड्डू का भोग लगाएँ और भोग लगाने के बाद लड्डू को पति पत्नी दोनों आपस में ग्रहण करें तो बीच में होने वाले लड़ाई झगड़े समाप्त हो जाते हैं। पति को वापस पाने के लिए क्या करें? आप बिना किसी ठोस वजह से आए दिन घर में कलेश होने लगे तो शुक्ल पक्ष के पहले सोमवार को लगातार चार सोमवार तक हल्दी की गांठ पानी में बहा दें। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। सच्चे प्यार को बढ़ाना हो तो अपने और अपने पार्टनर की जो शादी पे कपड़े पे गांठ लगती है उसको गांठ लगाकर ही अपनी अलमारी में सिल्वर कलर के कपड़े में लपेट कर रखेंगे तो रिश्ता हमेशा मजबूत रहेगा। अब बात करते हैं आपके कल की, एंटरटेनमेंट की नहीं। जी हाँ, आपको कल क्या करना है ताकि कल को सुधार सकें, आइए जानते हैं आपकी राशि के हिसाब से। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, आप लोग कल लाल मिर्च का दान ज़रूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। वृषभ राशि के लोग, मंदिर में केले का दान करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 68 परसेंट। मिथुन राशि के लोग, सरसों के तेल का दान करें आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 64 परसेंट। कर्क राशि के लोग, केसर का तिलक लगाइए आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67 परसेंट। सिंह राशि के लोग, चंदन का इत्र लगाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 60 परसेंट। कन्या राशि के लोग, माँ लक्ष्मी की पूजा करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 74 परसेंट। तुला राशि के लोग, विष्णु जी की पूजा कीजिए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 78 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग, गाय को रोटी खिलाइए आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70 परसेंट। धनु राशि के लोग, सोच समझ कर यात्रा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 59 परसेंट। मकर राशि के लोग, सुबह लेमन टी पिएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 63 परसेंट। कुंभ राशि के लोग, शाम को हनुमान मंदिर कल ज़रूर जाएं। लक साथ दे रहा है आपका 70 परसेंट। और मीन राशि के लोग, लाल मसूर की दाल का दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69 परसेंट।